आज हम सीखेंगे बाद का अक्षर बाद का अक्षर मेंस जो अक्षर लिखा हुआ है उसके बाद कौन सा अक्षर आएगा यह आपको बताना है जिसे कि यहां पे लिखा हुआ है आसे अनार तो आसे अनार के जस्ट बाद क्या आता है इस बाक्स में फिल करेंगे हम तो आसे अनार के बाद आता है आसे आम इसी तरीके यहां पर है बड़ी इसे इमली बड़ी इसे इमली के बाद क्या आता है आप पढ़के देख लेंगे आसे अनार आसे आम छोटी इसे इम कि बढ़ी से क्ष्क को डियुकर में, चोटा को लुट का है कि यहां पर लिखा हुआ है फिर आप पड़ेंगे तो बढ़ा सिन के बाद आता है यहां पर हम राइट कर देंगे hippie से ब Daarafter इसके बाद दिखा हुऊ है एसे एंडी है से जाए के बाद क्या आता है एसे के बाद आप यहाँ होगा आता है आसे एनक तो इस ऑॉकस में ऐसे और कर दिए ल्जाह को उसे उखली के बाद क्या आता है वह से और अउरत और अंगूर अंगूर के बाद क्या आता है वहाँ तो हम बॉक्स में क्या राइट कर देंगे जस्ट बात कौन सा लेटर आता है कौन सा अच्छा राता है वही हमको राइट करना था राइट कर दिये है आ से अनार के बाद आता है आ से आम बड़ी इसे एक के बाद आता है छोटा उसे उल्लू उसे उन के बाद आता है रिसे रिसी ए से एड़ी के बाद आता है, ए से एनक, ओ से ओखली के बाद आता है, ओ से औरत और अम से अंगूर के बाद आता है, अहा मिन्स कुछ नहीं यह आपको हमने classwork में आज समझा दिये हैं यह आपको hw में write करना है औ से आम, औ से आम के बाद क्या आता है, आपको यह फिल करना है कि औ से आम के बाद क्या आएगा फिर छोटी इसे इमली, छोटी इसे इमली के बाद क्या आता है, वो भी आप फिल करेंगे इस बॉक्स में चोटी इसे इमली के बाद क्या आता है चोटा उसे उल्लू के बाद क्या आता है वो आपको इस बॉक्स में ब्लेंट बॉक्स में फिल करना है ऐसे एनक ऐसे एनक के बाद क्या आता है वो इस बॉक्स में आप फिल करेंगे और बॉउ व्राइशन ये इंति भीन दूप और ये इस AP कर दीजार भीनों आपको कई रहे आप कंगे और रचता है और लोगेस्ट फिरांट कर रहां और पर दो देश्यास्ट को किलें से अनिपास्ग में अनroe मित आपको कदmpपकीय क्याता है